जय हिंद, सभी लोगों को जय हिंद। आज हम लोग विज्ञान के टॉप बेस्ट 1000 क्वेश्चन करेंगे। ये आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप एसएससी के किसी भी ब्रांच की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप डिफेंस के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, एसएससी के, एसएससी सीजीएल, एसएससी सीएचएसएल, एसएससी एमटीएस, या फिर आप अदर किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप डिफेंस के air force X Y Z group की, या फिर आप Indian navy SSR MR की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप आर्मी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, आर्मी टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं, आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जनरल साइंस के क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो मैंने आप लोगों के लिए वन थाउजेंड जनरल साइंस के क्वेश्चन रखे हैं जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। आप विशेषकर जो बच्चे डिफेंस से हैं उनके लिए तो ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप लोग इसको पूरा देख कर जाएंगे, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जनरल साइंस से क्वेश्चन करेंगे डिस्कस, इसके बाद मैं ज्योग्राफी के भी क्वेश्चन करूँगा डिस्कस। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि ये आपके सारे क्वेश्चन वन लीनियर क्वेश्चन होंगे, इसमें आपकी टाइम की काफ़ी बचत होगी, इसीलिए मैंने उन ऑप्शनों को हटा दिया है, सीधे सीधे उसके मैंने आंसर लिख दिए हैं ताकि आपका टाइम भी बच सके। तो यहाँ पर जैसे कि जो हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती हैं, तो वो हमारी किसकी होती हैं? हिरण की। किसकी होती हैं? हिरण की सबसे बड़ी आंखें होती हैं स्तनधारी में। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि आज कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश है। मतलब कि सर्वाधिक मात्रा में सी ओ टू की मात्रा को कौन प्रोड्यूस कर रहा है, तो वो कौन कर रहा है? वो हमारा चीन कर रहा है, क्योंकि चीन लगातार हर क्षेत्र में हर एक देश से आगे निकल रहा है। तो इस समय वो कई प्रकार के उद्योगों का संचालन कर रहा है, इसीलिए हमारा चीन सर्वाधिक सी ओ टू की मात्रा में योगदान कर रहा है। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है, तो वो हमारा कौन सा उद्योग होगा? विद्युत उद्योग में यहाँ पर अभ्रक को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? तो यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विद्युत प्रेस का आविष्कार किसने किया था? तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब आंसर होगा हेनरी सीले ने। किसने किया था? हमारा हेनरी सीले ने विद्युत प्रेस का आविष्कार किया था। तो आप इसको याद रखेंगे, ये आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है। तो ये अक्सर कर काफ़ी परीक्षाओं में पूछ दिया जाता है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पक जाता है। तो यहाँ पर हमारा इसका जो मेन रीजन है, प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक हो जाता है, यानी कि मतलब उसके अंदर जैसे कि जो हमारा प्रेशर कुकर होता है उसके अंदर जो प्रेशर होता है उसकी मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कारण हमारा खाना जल्दी से बन जाता है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, अब आप इसको नहीं भूलेंगे। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि दाब बढ़ाने पर जल का क्वथनांक यहाँ पर कैसा हो जाता है? तो कैसा हो जाता है? बढ़ता है। आप किसी भी यहाँ पर दाब बढ़ाएंगे तो जल का क्वथनांक स्वाभाविक रूप से बढ़ जाता है। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, उसमें आपके जनरल साइंस क्वेश्चन जो आते हैं, SSC CGL, SSC CHSL, SSC MTS, या फिर आप डिफेंस के किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पर एयरफोर्स एक्स और वाई ग्रुप के, Indian Navy SSR MR की किसी तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप इंडियन आर्मी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, या आप आर्मी टेक्निकल की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप आरपीएफ यानी कि रेलवे पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, तो ये आपके लिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इन क्वेश्चनों को अच्छे प्रकार से तैयार कर देंगे। इसके बाद हमारा जो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का कौन सा नियम है? यह हमारा न्यूटन का तीसरा नियम है, जिसको क्रिया प्रतिक्रिया के नाम से भी जाना जाता है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम न्यूटन के तीसरे नियम को भी जाना जाता है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, तांबा कापर यानी कि तांबा को हम लोग अक्सर कापर के नाम से भी जानते हैं, तो यहाँ पर का शत्रु तत्व है। तो यहाँ पर इसका हमारा शत्रु तत्व कौन सा है, ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पर एसएससी सीएचएसएल में आ चुका है। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका हमारा सही जवाब होगा गंधक। क्या होगा? गंधक यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है उगते व डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत होता है क्योंकि, तो यहाँ पर कह रहे जब हमारा सूर्य उगता है और या डूबता है तो सूर्य हमें लाल लाल रंग का क्यों प्रतीत होता है? क्योंकि लाल रंग का जो प्रकीर्णन है सबसे कम होता है। तो यहाँ पर यही जो आपको पेपर जब देंगे तो आपके ऑप्शन में सीधा सीधा यही लिखा होता है, लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। तो आप इसको ऑप्शन को क्लिक कर देंगे, वहाँ पर आपका आंसर ही सही हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? तो यहाँ पर कह रहा है कि रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? तो ये हमारी खोज की थी हेनरी बेकरल ने। किसने की थी? हेनरी बेकरल ने खोज की थी। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मतलब कि आ जाता है कि रेडियो एक्टिव धर्म की किसने खोज की थी? तो हमारी किसने खोज की थी? हेनरी बेकरल ने की थी। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है दो समतल दर्पण के लिए एक दूसरे से 60 अंश के कोण पर झुके हैं, इनके बीच रखी एक गेंद के बने प्रतिबिंबों की संख्या होगी। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन कह रहा है जैसे कि हमारे दो कोई प्रतिबिंब हैं, वो एक दूसरे से 60 अंश के कोण पर झुके हैं और इनके बीच में एक कोई बॉल रख दी जाए तो आपके कितने प्रतिबिंब बनेंगे। यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछ रहा है, जैसे कि आपका ये एक प्रतिबिंब हो गया और ये आपका एक प्रतिबिंब हो गया, इनके बीच आपकी एक बॉल रखी है तो यहाँ पर आपके कितने प्रतिबिंब बनेंगे। तो यहाँ पर आपके 5 प्रतिबिंब बनेंगे। ये आपको यहाँ पर याद रखना होगा, ये आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि पानी के अंदर पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर बार किसी ना किसी एग्जाम में पूछ दिया जाता है। तो पानी के अंदर हवा का एक बुलबुला किस तरह बर्ताव करता है, एक अवतल लेंस की तरह बर्ताव करता है। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है। तो यहाँ पर तो यहाँ पर हमारा इसका सही जवाब होगा विशिष्ट गुरुत्व। तो यहाँ पर इसका मतलब है कि जो विशिष्ट गुरुत्व है वो हर एक इकाई में इसका मान मात्रा समान रहती है। इकाइयों की समस्त व्यवस्थाओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है। ये क्वेश्चन काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको ध्यान रखना है अपने एग्जाम ऑफ व्यू से। इसका हमारा सही जवाब क्या होगा? विशिष्ट गुरुत्व, विशिष्ट गुरुत्व।
इसके बाद यहाँ पर हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर कह रहा है यदि कोई मनुष्य समतल दर्पण की ओर चार मीटर प्रति सेकेंड की चाल से आ रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस किस चाल से आता हुआ प्रतीत होता है। तो यहाँ पर आपने समतल दर्पण के बारे में उनका गुणधर्म पढ़ा होगा, उसमें ऐसा क्वेश्चन कहा गया है, ऐसी एक प्रॉपर्टी होती है, जैसे कि ये आपका एक समतल दर्पण है, यहाँ पर आपके सामने कोई भी वस्तु माना कि दो दो मीटर प्रति सेकंड की चाल से आ रही है तो आपको मिरर में इसका दो गुना स्पीड दिखाई देता है। कितना स्पीड दिखाई देता है? दो गुना स्पीड इसका दिखाई देता है। तो ये आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे। तो इसी प्रकार से यहाँ पर किसी जो वस्तु की चाल है वो वहाँ पर चार मीटर प्रति सेकंड की चाल से आ रहा है तो दर्पण में मनुष्य का प्रतिबिंब किस चाल से हुए आता हुआ प्रतीत होगा, तो इसका आपको जस्ट दो गुना कर देना है, तो आठ मीटर प्रति सेकंड की चाल से मनुष्य मनुष्य का प्रतिबिंब आता हुआ प्रतीत होगा। तो इसका आंसर आपको पता हो गया कितना होगा, आठ मीटर प्रति सेकंड की चाल से आता हुआ प्रतीत होगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारों को और बसों में ड्राइवर की सीट के बगल में कौन सा दर्पण लगा होता है। जैसे कि कार है, ट्रक है और आपकी बस है, ड्राइवर की जो सीट होती है उसके बगल में कौन सा दर्पण लगा होता है, तो हमारा लगा होता है उत्तल दर्पण। क्यों लगा होता है कि उत्तल दर्पण में यहाँ पर उसकी जो क्षमता होती है वो अधिक होती है, वो छोटे से मिरर में सभी वस्तुओं को एकत्रित कर लेता है। तो ये आप इसको ध्यान रखेंगे क्योंकि जो उत्तल दर्पण होता है वो काफ़ी वो बड़े क्षेत्र को कवर कर लेता है, इसीलिए यहाँ पर ड्राइवर के बगल वाली सीट में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वो कहलाते हैं उपधातु। क्या कहलाते हैं? उपधातु। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में किन्हीं दो उपधातुओं के नाम बताएंगे, किन्हीं दो उपधातुओं के नाम बताएंगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो यहाँ पर कह रहा है कि वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे यहाँ थियोफ्रेटस। कौन है? थियोफ्रेस्टस हमारे वनस्पति विज्ञान के जनक हैं। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखेंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? ध्वनि की चाल सबसे अधिक किसमें होती है? इस्पात में, यानी कि स्टील में ध्वनि की चाल सर्वाधिक होती है। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है एक व्यक्ति घूमते हुए स्टूल पर बाएं फैलाए खड़ा है, एकाएक वह बाहें सिकोड़ लेता है तो स्टूल का कोणीय वेग बढ़ जाता है। ये आप ध्यान रखें, जैसे कि कोई आपका स्टूल है, जैसे कि आपका स्टूल है, आप इस पर ये स्टूल घूम रहा है और आप इस पर खड़े हो जाएं हाथ खोलकर। इसके बाद आप अगले चांस में आप स्टूल इसके ऊपर खड़े हो जाएं, हाथ को बांध लें ऐसे, तो यहाँ पर आपका जो कोणीय वेग होगा वो कम होगा और यहाँ पर आपका कोणीय वेग बढ़ जाएगा। ये आपको ध्यान रखना होगा, कोणीय वेग बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? देखो यहाँ पर कोणीय वेग का सूत्र क्या होता है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और यहाँ पर आपका जो कोणीय वेग होगा वो बढ़ जाएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर एक बम विस्फोट होता है, इसकी आवाज़ पृथ्वी पर सुनाई नहीं देगी। क्यों नहीं सुनाई देगी? क्योंकि यहाँ पर चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है। इसी कारण यहाँ पर हम लोगों को अगर कोई चंद्रमा पर विस्फोट किया जाता है तो हम लोगों को उसकी वॉइस नहीं सुनाई पड़ेगी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने का क्या कारण है? चंद्रमा पर वायुमंडल क्यों नहीं है? इसका हमारा ऑफिशियल रीजन क्या है? पलायन वेग। क्या है? पलायन वेग। इसको आप ध्यान रखेंगे। चंद्रमा पर वायुमंडल ना होने का मेन रीजन क्या है? पलायन वेग। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है, यदि सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो इसका आवर्तकाल कितना बढ़ जाएगा? तो यहाँ पर इसका हमारा आवर्तकाल दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा? दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, इसका आवर्तकाल दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़की झूला झूल रही है, उसके पास एक अन्य लड़की आकर बैठ जाए तो झूले का आवर्तकाल। यहाँ पर आवर्तकाल पूछ रहा है तो अपरिवर्तित रहेगा। क्यों अपरिवर्तित रहेगा? क्योंकि हमारा जो आवर्तकाल का सूत्र होता है two pi under root L upon G, क्योंकि यहाँ पर ये मास पर इंडिपेंडेंट है, मास पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, आप चाहे मास कितना भी बढ़ा दें, क्योंकि यहाँ पर एम का कोई भी कांस्टेंट नहीं है। यहाँ पर जब आवर्तकाल का आप सूत्र देखते हैं two pi under root L upon G, यहाँ पर आप मास चाहे कितना भी बढ़ा लें कितना भी घटा लें, आपका जो आवर्तकाल है वो यहाँ पर अपरिवर्तित रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मास का कोई भी कांस्टेंट नहीं है। आप इसको ऐसे ध्यान रखेंगे, लड़की झूला झूल रही, चाहे दो लड़कियाँ बैठ जाएं, चाहे चाहे यहाँ पर हज़ार या दो हज़ार लड़कियाँ बैठ जाएं, तो यहाँ पर उसका आवर्तकाल परिवर्तित नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपके फार्मूले में एम नाम का कोई भी कांस्टेंट या वेरिएबल नहीं है, इसी कारण यहाँ पर अपरिवर्तित रहेगा। इसके बाद यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कह रहा है, हम रेडियो की घुंडी घुमाकर विभिन्न स्टेशनों के प्रोग्राम सुनते हैं, यह संभव है। यह किसके कारण संभव है? यह हमारा संभव है अनुनाद के कारण। किसके कारण संभव है? अनुनाद के कारण। इसके बाद यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है वेंचुरी मीटर से क्या ज्ञात करते हैं? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर बार किसी ना किसी एग्जाम में पूछा जा चुका है। वेंचुरी मीटर से आप क्या ज्ञात करते हैं? जल की प्रवाह दर। क्या ज्ञात करते हैं? जल की प्रवाह दर को हम लोग ज्ञात करते हैं। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है क्वेश्चन, चौराहा पर चौराहा पर पानी के फुव्वारे में गेंद नाचती रहती है क्योंकि क्योंकि पानी का वेग अधिक होने के कारण से दबाव घट जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा छुआरे मतलब कि आपका जो चौराहा होता है उसमें पानी ऐसे निकलता है और बीच में यहाँ पर कोई भी बॉल टिकी रहती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो यहाँ पर पतला सा यहाँ से पानी जाता है तो यहाँ पर इसका वेग बढ़ जाता है, जिससे कारण गेंद का जो दबाव है वो यहाँ पर पानी का दबाव घट जाता है। अब इसको ध्यान रखेंगे, पानी का अधिक वेग होने के कारण इसका दबाव घट जाता है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर कह रहा है, यदि द्रव्यमान यदि द्रव्यमान परिवर्तित हुए बिना पृथ्वी अपनी पृथ्वी अपनी वर्तमान त्रिज्या के वर्तमान त्रिज्या की सिकुड़ कर आधी रह जाती है तो दिन होगा। दिन कितने घंटे का हो जाएगा हमारा? बारह घंटे का दिन होगा। कितने घंटे का दिन होगा? बारह घंटे का दिन होगा। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे, यदि यहाँ पर द्रव्यमान को हम परिवर्तित नहीं करें, पृथ्वी मतलब कि इसका द्रव्यमान उतना ही रखें और इसकी रेडियस को घटा दें, आधा कर दें, तो यहाँ पर हमारा दिन कितने घंटे का होगा? तो हमारा दिन ऑब्वियसली बारह घंटे का ही रहेगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड पृथ्वी से कभी भी लौटेगा नहीं, पृथ्वी पर कभी भी नहीं लौटेगा। यह पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र को चीर कर यहाँ पर वायुमंडल में प्रवेश कर जाएगा। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, या ये भी आप लोग ध्यान रखें, इसकी ये अधिकतम चाल होती है। अगर इससे इतनी चाल पर कोई भी पिंड या कोई भी वस्तु पृथ्वी की बाहर की ओर फेंकी जाती है तो वह यहाँ पर पृथ्वी के वायुमंडल चीर कर यहाँ पर अंतरिक्ष में प्रवेश कर जाएगी। तो आप इसको ध्यान रखना है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, उपग्रह में उपग्रह में समय ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष यात्री को क्या प्रयोग करना चाहिए? यहाँ कह रहा है कि जैसे कि उपग्रह में समय ज्ञात करने के लिए अंतरिक्ष को क्या प्रयोग करना चाहिए? तो यहाँ पर हमारे ख्याल से अंतरिक्ष को स्प्रिंग घड़ी का प्रयोग करना चाहिए। क्या करना चाहिए? स्प्रिंग घड़ी का प्रयोग करना चाहिए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए किंतु द्रव्यमान वही रहे तो पृथ्वी का तल पृथ्वी का तल है जो का गुरुत्वीय त्वरण यहाँ पर दो परसेंट घट जाएगा। ये क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन यहाँ पर एयरफोर्स के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। यहाँ पर कह रहा है यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए किंतु द्रव्यमान वही रहे तो पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण दो परसेंट घट जाएगा। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है दाब का मात्रक, तो यहाँ पर दाब का मात्रक सब लोग जानते हैं क्या होता है, पास्कल। क्या होता है? पास्कल। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है खाना पकाने का बर्तन होना चाहिए। यहाँ पर कह रहा है जैसे खाना पकाने का बर्तन हमारा कैसा होना चाहिए, उच्च विशिष्ट ऊष्मा का निम्न चालकता का, मतलब कि उस उच्च यहाँ पर उसकी उच्च विशिष्ट ऊष्मा होनी चाहिए और निम्न चालकता उसकी होनी चाहिए। तो ये हमारी रिक्वायरमेंट रहती है खाना पकाने वाले बर्तन की। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि झरने में जब झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप कैसा हो जाता है, बढ़ जाता है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, झरने में जब जल ऊपर से गिरता है तो उसका ताप कैसा हो जाता है, बढ़ जाता है। इसको आपको ध्यान रखना है, उसका ताप बढ़ जाता है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक होता है। तो केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक माइनस के जीरो माइनस के जीरो डिग्री केल्विन होता है। इसको आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बॉटनी शब्द बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो यहाँ पर कह रहा है बॉटनी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो ये हमारी हुई है ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है, इसको आपको ध्यान रखना है। इसके बाद क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है क्यूरी। इसकी यूनिट क्या होती है? क्यूरी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किस रंग की किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? बैगनी। आपने सुना होगा विबग्योर, क्या सुना होगा? विबग्योर सुना होगा। सबसे कम इसकी होती है, सबसे ज़्यादा रेड कलर की होती है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, सबसे ज़्यादा रेड कलर की होती है और सबसे कम बैगनी रंग की यानी कि इसकी होती है।
इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन हमारा होगा, यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खोल दिया जाए तो कमरे का ताप यहाँ पर बढ़ जाएगा, कमरे का तापमान बढ़ जाएगा। इसको आपको ध्यान रखना है, कमरे का तापमान बढ़ जाएगा। जैसे कि आपके घर में जो फ्रिज है, अगर आप उसका गेट खोल देते हैं तो यहाँ पर उसकी जो एयर बाहर निकल आएगी, जिससे कारण यहाँ पर कमरे का तापमान बढ़ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो यहाँ पर इंद्रधनुष में यहाँ पर सात रंग होते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, कौन-कौन से होते हैं अभी मैंने बताया था, विबग्योर। क्या बताया था? विबग्योर। ये उसमें सात रंग होते हैं, आपको यहाँ पर इसको ध्यान रखना है। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है सेकेंड पेंडुलम का आवर्तकाल हो, कितना होता है, तो यहाँ पर सेकेंड पेंडुलम का आवर्तकाल दो सेकेंड होता है। कितना होता है? दो सेकेंड होता है। इसको आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये हमारी कहाँ स्थित है? बेंगलोर में स्थित है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, तो आप लोग इसको ध्यान रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है पराध्वनिक विमानों की चाल होती है ध्वनि की चाल से अधिक। इसको आप ध्यान रखेंगे, ध्वनि की चाल से अधिक। पराध्वनिक विमानों मतलब कि वो अल्ट्रासोनिक वेव में चलती हैं। तो यहीं पर ये आपको क्वेश्चन कई प्रकार से पूछा जा सकता है एग्जाम में। बेसिकली आपको ध्यान रखना है ध्वनि की चाल से अधिक। भूस्थिर उपग्रह के पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर। कितनी होती है? जैसे कि आपकी पृथ्वी है, एक आपने सुना होगा भू स्थिर कक्षा, ये आपने पढ़ा होगा ग्यारह क्लास में। जैसे कि ये आपकी अर्थ है तो इसके ऊपर होती है भू स्थिर कक्षा, जो लगभग आपसे छत्तीस हजार किलोमीटर दूर होती है। कितनी दूर होती है? छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर होती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये आपकी भू स्थिर भू स्थिर उपग्रह कक्षा है। यहाँ पर आपके सैटेलाइट, कई प्रकार के सैटेलाइट या विमान, कई प्रकार के यहाँ पर रडार वगैरह लगाए जाते हैं, तो यहीं पर सभी लगाए जाते हैं। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो कि आपकी अर्थ की सरफेस से छत्तीस हजार की किलोमीटर दूरी पर स्थित होते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपके यहाँ पर जैनम और एनम में क्वेश्चन आ चुका है। जैनम और एनम की परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन इसको ध्यान रखना है। जैनम और एनम की दोनों परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, चिकित्सा शास्त्र के विद्यार्थियों को किसकी शपथ दिलाई जाती है? तो यहाँ पर दिलाई जाती है हिप्पोक्रेटस। किसकी दिलाई जाती है? हिप्पोक्रेटस की शपथ दिलाई जाती है।
इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कार में रेडिएटर, कार में रेडिएटर का आकार क्या होता है? तो सब लोग जानते हैं कार में रेडिएटर मतलब कि इंजन को ठंडा रखने के लिए प्रयोग किया जाता है। मनुष्य का, मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस तापमान होता है। देखो ये क्वेश्चन ना आपके हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसीलिए मैंने क्वेश्चनों को नहीं छोड़ा है, आपके सभी क्वेश्चनों को मैंने लिख दिया है ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को यहाँ पर किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए? तो यहाँ पर देखो दूरदृष्टि दोष में यहाँ पर वस्तु को निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देती हैं, इसलिए यहाँ पर उसको यहाँ पर दूरदृष्टि के लिए यहाँ पर यहाँ पर उसको किस लेंस का प्रयोग करना चाहिए? उसको यहाँ पर उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? उत्तल लेंस का प्रयोग करना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किताब के ऊपर रखे, किताब के ऊपर रखे किसी लेंस, किसी लेंस के ऊपर, किसी लेंस को ऊपर उठाने पर यदि मुद्रित अक्षरों का आकार बढ़ाता हुआ दिखाई दे तो लेंस कौन सा होगा? उत्तल लेंस। जैसे कि आपका ये पुस्तक रखी है, इसमें आपका कुछ आपने लिख रखा है, इसमें आपको लेंस रखा है, जो आपने लेंस को उठाया तो लेंस के जो यहाँ पर चित्र यहाँ पर जो लिखा है वो उठे हुए प्रतीत प्रतीत हों तो यहाँ पर वो उत्तल लेंस होगा। कौन सा लेंस होगा? उत्तल लेंस होगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर उत्तल लेंस में आपने कई स्थितियाँ देखी होंगी, पहले प्रतिबिंब बढ़ता है फिर घटता है, तो ये आपने स्थितियाँ ऐसी देखी होंगी उत्तल लेंस में बेसिकली। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है किस लेंस में ऐसा होता है, उत्तल लेंस में। यदि किसी लेंस के अक्षरों का आकार छोटा दिखाई देता है तो वो लेंस कौन सा होगा? तो वो लेंस हमारा अवतल लेंस होगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आकार जब बढ़ता हुआ प्रतीत दिखाई दे तो वो हमारा उत्तल लेंस होता, जब हमारा आकार छोटा प्रतीत हो तो वो हमारा बेसिकली अवतल लेंस ही होगा। तो ये क्वेश्चन काफ़ी डाउट में रहते हैं, तो इनको आपको ध्यान रखना है, अपने एग्ज़ाम तक ध्यान रखना है। आप किसी भी तैयारी, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे रेलवे की, चाहे पुलिस की, चाहे Navy SSR या एमआर की, चाहे एयरफोर्स एक्स ग्रुप या वाई ग्रुप, एसएससी सीजीएल के किसी ब्रांच की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए जनरल साइंस से क्वेश्चन काफ़ी आते हैं, इसलिए मैंने आपको यहाँ पर सभी क्वेश्चन यहाँ पर लिख रखे हैं। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है कि तारे टिमटिमाते हैं। तारे क्यों टिमटिमाते हैं? अपवर्तन के कारण। क्यों टिमटिमाते हैं? अपवर्तन के कारण। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक आवेश रहित कण है? सब लोग जानते हैं न्यूट्रॉन, में कोई आवेश नहीं होता है, इसे ये हमारा आवेश रहित कण होता है। तो ये थे हमारे आपके किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी आपके सभी एग्ज़ामों के लिए जनरल साइंस के क्वेश्चन है, आप इनको अच्छे प्रकार से तैयार कर लीजिए। इसके बाद अभी और क्वेश्चन है, आपको लगभग लगभग एक हज़ार क्वेश्चन कराने हैं जो कि आपके सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इनको आपको अच्छे प्रकार से तैयार कर लेना है। आप गारंटी लेता हूँ कि आप सभी एग्जाम में जनरल साइंस क्वेश्चन को पक्का फोड़ कर आएंगे। जय हिंद दोस्तों, अगर आपको नेक्स्ट वीडियो चाहिए हम आपको जल्द से अपलोड करेंगे। कमेंट बॉक्स में प्यारे सब जरूर करें।